Today's topic is APPROACHESofLesson_Planning. Okay, इससे पहले की क्लास में हम लेसन प्लानिंग के दो टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, जहां पर पहले हमने principles of lesson planning and then Herbartian five step approach complete discuss किया था। बट आज की जो क्लास है ये थोड़ा सा शॉर्ट एंड ब्रीफ होने जा रही है, क्योंकि इसमें सिर्फ जो आपके ये अप्रोचेस हैं Herbart, Morrison, Bloom, R C E M and Gloverian, ठीक है, इन अप्रोचेस के जो मेन इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं उन पर हम डिस्कशन करेंगे, क्योंकि कई बार एग्जाम्स में एग्जैक्टली आपसे वो स्टेप्स पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हर्बर्टियन अप्रोच से। ये इससे पहले की वीडियो में डिस्कस हो चुका है, तो इस पर ज़्यादा डिटेल डिस्कस नहीं, नहीं करेंगे। ठीक है, preparation, presentation, comparison and association, generalization and application. ठीक है, these are five major steps we use in Herbartian approach. तो जब भी आप लेसन प्लान बनाते हैं तो ऑलमोस्ट आप देखते होंगे कि आप पहले प्लानिंग करते हैं, जहाँ पर आप ऑब्जेक्टिव्स एंड प्रीवियस नॉलेज को आइडेंटिफाई करते हैं। Then आप प्रेजेंटेशन करते हैं, यानी कि आप एक्सप्लेनेशन करते हैं, पढ़ाना शुरू करते हैं। उसके बाद जब आप टॉपिक पढ़ा लेते हैं, then बच्चों को थोड़ा एक्सप्लोर करने का मौका देते हैं, जहाँ पर बच्चे प्रीवियस नॉलेज के साथ कंपैरिजन और एसोसिएशन करके अपना जो न्यू नॉलेज है उसको और ज़्यादा पक्का कर सकें। ठीक है, फिर बच्चे जनरलाइजेशन करते हैं कि जो बच्चों ने कंपैरिजन और एसोसिएशन किया हुआ है वो कितना सही है, कितना गलत है, है ना। ये जनरलाइजेशन के अंदर किया जाता है, जहाँ पर टीचर बच्चों को हेल्प करता है, कुछ गलतियाँ हैं तो उसे करेक्ट करता है, और अगर गलतियाँ नहीं हैं और बच्चों ने सही एसोसिएशन या कंपैरिजन किया है तो बच्चों को मोटिवेट करने के लिए पॉजिटिव रेनफोर्समेंट देता है। एंड then बच्चों को जो भी उन्होंने न्यू लर्निंग की है उसका एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे वो कर सकते हैं, उस पार्ट पर काम किया जाता है। आगे बढ़ते हैं Morrison unit approach. Morrison unit approach बहुत ज़्यादा पॉपुलर तो नहीं हो पाया, ठीक है, उसकी कुछ शॉर्टकमिंग्स थी जिसका डिस्कशन हम कभी जब मॉरिसन यूनिट अप्रोच को डिटेल पढ़ेंगे तब करेंगे। बहरहाल अभी हम सिर्फ स्टेप्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखा आपने कि हर्बर्टियन अप्रोच में preparation, presentation, comparison, generalization and application था। तो वहीं पर मॉरिसन ने भी फाइव पॉइंट स्केल दिए हैं, हालांकि इनको हम फाइव स्टेप अप्रोच के नाम से नहीं जानते हैं, ठीक है, यूनिट अप्रोच के नाम से जानते हैं। नाम आप यहाँ पर देख रहे होंगे। एक्सप्लोरेशन, जहाँ पर बच्चे को पहले एक्सप्लोर करने के लिए मौके दिए जाते हैं। आप जो कुछ भी नया पढ़ाने जा रहे हैं, आप बच्चों से हल्के डिस्कशन के बाद उस पर विचार करने के लिए कहते हैं। Then बच्चे को आप थोड़ा सा जो भी टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं उसको एक्सप्लेन करते हैं। फिर उसके बाद बच्चों को मौका देते हैं कि बच्चे अपनी प्रीवियस नॉलेज के साथ इसको एसिमुलेट कर सकें, ठीक है। एंड then बच्चे इसको अपने डेली लाइफ में कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, इस वे में उसको रिप्रोड्यूस करते हैं या कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन जो स्टेप है, जो पार्ट है या फेज़ है यूनिट अप्रोच का, ये अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसी स्टेप में या फिर इसी फेज़ में बच्चों की जो अंडरस्टैंडिंग होती है लर्निंग मटेरियल के अगेंस्ट, है ना, उसका कंफर्मेशन होता है कि बच्चे कितना सीख सके हैं कितना नहीं सीख सके हैं, ठीक है। फिर आता है रेसिटेशन। रेसिटेशन आप जानती हैं कि जो एक रिवीजन को हम महत्व देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों को जो भी बच्चों ने पढ़ा है उसका उसकी बच्चे समरी प्रेजेंट करते हैं टीचर के सामने, ताकि टीचर के लिए एक असेसमेंट हो जाए कि जो उसकी टीचिंग रही है वो कितनी सक्सेसफुल रही है, बच्चों को कितना आया है या कितना नहीं आया है। तो ये काम जो है वो रेसिटेशन पार्ट में होता है, ठीक है। यहाँ पर बच्चों को जो बोर्ड में पॉइंट्स लिखे हुए हैं, ठीक है, उनको एक्सप्लेन करने के लिए कहा जाता है, या कुल मिलाकर के कहें कि ये जो सारे स्टेप्स आपने यूज़ किए हैं, इसके बाद फाइनल स्टेप में बच्चों को समराइज़ कर दिया जाता है कि उन्होंने आज क्या पढ़ा है, ठीक है। तो exploration, presentation, assimilation, organisation and recitation, ये फाइव स्टेप हैं यूनिट अप्रोच के। मैं फिर से कहना चाहूँगा आपसे कि अप्रोचेस की सेपरेट वीडियोस आने वाले समय में बनाई जाएगी, जहाँ पर डिटेल डिस्कशन किया जाएगा हर एक स्टेप को, चाहे वो एक्सप्लोरेशन हो, प्रेजेंटेशन हो, एसिमिलेशन हो, डिटेल में समझाते हुए उसको जो मेजर पॉइंट्स हैं वो डिस्कस की जाएंगे। साथ ही साथ application significance part of unit approach ये भी डिस्कशन किया जाएगा। बट अभी कमिंग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ उतना ही डिस्कशन किया जा रहा है जो आपसे फैक्चुअल वे में एग्जाम में पूछा जा सकता है। आते हैं हम ब्लूम्स इवैल्यूएशन अप्रोच की तरफ। तो देखिए, ब्लूम का जब भी हम नाम लेते हैं, बी एस ब्लूम इनका पूरा नाम है, तो ब्लूम्स लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो है वो हमारे जहन में आता है, यानी कि ब्लूम ने जो बहुत अच्छा काम किया है या फिर बहुत इंपॉर्टेंट वर्क किया है एजुकेशन में, वो है इनका इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव पर किया गया वर्क, जहाँ पर इन्होंने थ्री डोमेन्स डिफाइन किए हैं। सबसे पहले cognitive, psychomotor and affective, and then उसके बाद कॉग्निटिव डोमेन के कुछ सब डोमेन है ना, जिनको हम सिक्वेंशियली अगर बात करें, क्रमशः बोले तो uh, सबसे पहले आपका आता है मेमोरी, ठीक, then आपका आता है अंडरस्टैंडिंग। मेमोरी को हम नॉलेज भी लिखते हैं कहीं पर, memory, understanding, application, analysis and synthesis, ठीक है। तो ये जो पॉइंट हैं, है ना। सिंथेसिस के बाद इवैल्यूएशन भी आता है आपका, ठीक है। तो मेमोरी यानी नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग को हम कॉम्प्रिहेंशन भी बोलते हैं, अंडरस्टैंडिंग और comprehension, then application, then analysis, then synthesis and last is evaluation. Bloom की जो ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स का जो कंसेप्ट है उसको फर्दर रिवाइज किया गया है नाइन्टीज़ में, और उसे थोड़ा सा रिवाइज्ड फॉर्म में revise Bloom taxonomy of objective के नाम से भी जाना जाता है। तो आने वाली क्लास में एक वीडियो उसका बनाया जाएगा आपके लिए, वहाँ पर आप उसको कम्प्लीटली देख सकते हैं। तो फिलहाल ब्लूम का नाम आते ही मैंने ऑब्जेक्टिव्स पर इसलिए बात की क्योंकि कई बार एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि which of the following is associated with taxonomy of objective, तो ब्लूम का नाम आपको याद रखना है। अब उसी टेक्सोनॉमी ऑफ ऑब्जेक्टिव पर बेस्ड ही इन्होंने ये अपना इवैल्यूएशन अप्रोच दिया है। तो ब्लूम का जो अप्रोच है वो क्या है, इवैल्यूएशन अप्रोच, या ये कहें कि evaluation APPROACHESofLesson_Planning किसने दिया है, तो ब्लूम ने दिया है। ब्लूम ने इसे ट्राइपोलर भी कहा है, ठीक है, क्योंकि इसके तीन पोल आप देख ही रहे हैं, है ना, तो इसे ट्राइपोलर अप्रोच भी कहा जाता है, ठीक है। तो ट्राइपोलर में जो तीन पोल हैं वो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है फॉर्मुलेशन ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव। तो जो भी टीचर प्लानिंग करेगा, चाहे आपने इससे पहले के दो हर्बर्टियन अप्रोच या मॉरिसन अप्रोच पढ़ा, वहाँ पर भी पहले बच्चा, पहले जो टीचर है वो ऑब्जेक्टिव ही आइडेंटिफाई कर रहा है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स आइडेंटिफाई करने के बाद अब आएगा आपका लर्निंग एक्सपीरियंसेस, ठीक है। जो ऑब्जेक्टिव आपने आइडेंटिफाई किए हैं, जो आपने अचीव करने हैं, उनको अचीव करने के लिए कौन से लर्निंग एक्सपीरियंसेस हेल्पफुल हो सकते हैं। तो ये लर्निंग एक्सपीरियंसेस ही हमारा क्या है, प्रेजेंटेशन पार्ट है, जहाँ पर हम कंप्लीट टीचिंग करते हैं। और कंप्लीट टीचिंग होने के बाद, कंप्लीट इंटरेक्शन होने के बाद अब आता है लर्निंग आउटकम्स। लर्निंग आउटकम्स में हम ये जानते हैं कि कितने हमारे एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव जो हैं वो कितने अचीव हो चुके हैं, ठीक है। तो इस तरीके से formulation of educational objective, providing learning experiences and then learning outcomes, ठीक है, इवेल्युएटिंग लर्निंग आउटकम्स, ये तीन पोल होते हैं जिसको ब्लूम ने ट्राइपोलर अप्रोच भी कहा है, ट्राइपोलर प्रोसेस भी कहा है। लेसन प्लानिंग की बात जब हम करते हैं, ब्लूम की जो ये अप्रोच है, इस अप्रोच के अंतर्गत मैंने आपको बोला था अभी कि जो लर्निंग एक्सपीरियंसेस है ना, यहीं पर हम लेसन प्लान डिज़ाइन करते हैं। तो ये जो लेसन प्लानिंग है उसमें कौन-कौन से स्टेप्स हैं ये देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले कंटेंट और टीचिंग पॉइंट, जो आप टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं, then उस टॉपिक पर बेस्ड स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स।
Then teacher की जो एक्टिविटीज़ हैं, अब यहाँ पर टीचर एक्टिविटीज़ समझने के लिए एक टॉपिक हमें पढ़ना चाहिए, that is Flanders interaction theory, ठीक है, जहाँ पर फ्लैंडर जो एक एजुकेशनिस्ट है, उन्होंने दस बिहेवियर बताए हैं जो कि क्लासरूम के अंदर होते हैं। उसमें से टीचर के कितने बिहेवियर हैं, टीचर क्या-क्या कर सकता है क्लासरूम के अंदर, बच्चों के लिए क्या ऑप्शंस होते हैं, है ना, तो इस पर डिस्कशन किया है, तो उसको आप ज़रूर पढ़िएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो टीचर्स एक्टिविटी, टीचर क्या एक्टिविटी कर सकता है, आप खुद सोचिए। टीचर क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना, टीचर एक्सप्लेनेशन कर सकता है, टीचर बच्चे जो बातें कह रहे हैं उनको सुन सकता है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, सब इसमें आ जाएंगी। अब टीचर ने जो एक्टिविटी की है उसके अगेंस्ट जो टेंटेटिव एक्टिविटी बच्चा बच्चे को करनी चाहिए, बच्चा करेगा ही ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आपने क्वेश्चन पूछा, बच्चे आंसर देंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट आपने क्वेश्चन पूछा तो ये सोच करके ही वो क्वेश्चन डिज़ाइन किया कि बच्चों को इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा, तो बच्चे उसका आंसर देंगे। या कई बार क्या होता है कि आप एक प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन डिज़ाइन करते हैं, समस्यात्मक प्रश्न इसको आप लिखते हैं, तो आप ये सोचते हैं कि मैं ये प्रश्न पूछूंगा तो बच्चे आंसर नहीं दे पाएंगे, बट है ना, कई बार ऐसा भी होता है कि आपने क्वेश्चन पूछा और बच्चों ने आंसर दे दिया, तो आपका जो प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है वो वहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका फेल हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम बच्चों को बोलते भी हैं कि समस्यात्मक प्रश्न में हमेशा हमें लिखना चाहिए आगे से वेरियस आंसर्स। अब वो वेरियस आंसर में आपके सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, ठीक। तो स्टूडेंट एक्टिविटी क्या होगी, जो टीचर एक्टिविटी के अगेंस्ट जो एक्टिविटी आने वाली है स्टूडेंट की, यानी कि टीचर एक स्टिमुलस प्रोवाइड कर रहा है तो बच्चा उसके अगेंस्ट एक रिस्पॉन्स कर रहा है, वो रिस्पॉन्स आपका आ जाएगा, teacher response, sorry student response. फिर टीचिंग एड क्या यूज़ किया आपने एंड इवेल्यूशन कैसे करेंगे। देखिए आपने जब भी लेसन प्लानिंग की होगी तो इस तरीके से आप फॉर्मेट बनाते हैं, है ना। यहाँ पर आप लिखते हैं कंटेंट, यहाँ कंटेंट का पार्ट आ गया, यहाँ पर आपका फिर स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव हो गया, फिर यहाँ पर टीचर एक्टिविटी लिखते हैं आप, यहाँ पर स्टूडेंट एक्टिविटी लिखते हैं, then आप लिखते हैं टीचिंग एड, यहाँ पर आपका फिर हालांकि एक मेथड वाला पोर्शन भी आप यूज़ करते हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है क्योंकि ये स्टेप जो है इवैल्यूएशन अप्रोच के हैं, बट आप जो लेसन प्लान बनाते हैं, जो डिज़ाइन करते हैं, वो कम्प्लीटली इवैल्यूएशन अप्रोच पर बेस्ड नहीं है, ठीक है। समहाउ आपको लगेगा कि ऐसा ही है। टीचिंग एड यहाँ पर आपका आते हैं एंड then आप फाइनल आपका आता है इवैल्यूएशन आता है, ठीक है ना, यहाँ पर इवैल्यूएशन आता था। तो फिर content, specific objective, teacher activity, student activity, teaching aids and evaluation, है ना। तो कुछ ऐसा ही फॉर्मेट आप देखते होंगे अपनी लेसन प्लानिंग में जो आप लोग बीएड के दौरान करते हैं, ठीक। तो वो लेसन प्लानिंग में जो फॉर्मेट आप देख रहे हैं वो कुछ ऐसा ही है, उसको आप याद रखें तो आपको याद रहेगा कि यही क्या है, ब्लूम की इवैल्यूएशन अप्रोच का लेसन प्लानिंग स्टेप्स हैं, ठीक है। तो टीचिंग एड में फिर आपने जो जो टी एल एम यूज़ किए उनको मेंशन कर देते हैं एंड then finally आप जो भी कुछ आपने पढ़ाया है उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस पूछ करके, या फिर हो सकता है कुछ और आपने तरीका ढूंढा हो एक्टिविटीज़ के थ्रू आप इवैल्यूएशन कर लेते हैं। इवैल्यूएशन का जो मेन रोल होता है वो होता है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स को चेक करना whether they are achieved और नॉट। अगर इवैल्यूएशन में आपको लगता है कि स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव डिज़ाइन जो किए गए थे वो अचीव नहीं हुए हैं ज़रा से भी, तो आपको फिर एक रिवीजन या फिर एक रेमेडियल क्लास बच्चों के लिए अरेंज करनी ही पड़ेगी, आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये था ब्लूम्स इवैल्यूएशन अप्रोच। आगे बढ़ते हैं, या तो आपका आर सी ई एम अप्रोच। तो फर्स्ट क्लास जो हमारी थी, जो फर्स्ट वीडियो था, जहाँ पर आपको मैंने ये पाँच के पाँच अप्रोचेस डिस्कस किए थे, है ना, तो वहाँ पर आपको मैंने बताया था कि आर सी एम का फुल फॉर्म होता है regional centre of education Mysore. तो इस सेंटर के द्वारा एक अप्रोच डिज़ाइन की गई है जिसे हम सिस्टम अप्रोच भी कहते हैं कई बार, क्योंकि सिस्टम अप्रोच क्या है? सिस्टम अप्रोच जो भी सिस्टम आपका होता है, चाहे मशीन हो कुछ भी हो, कैसे काम करती है, है ना। पहले उसमें इनपुट आता है, फिर कुछ प्रोसेस होती है, then कुछ आउटपुट निकल के आता है। इसका एग्जांपल आप कहीं भी देख सकते हैं। आप अपने घर पे मिक्सर, ग्राइंडर, जूसर यूज़ करते होंगे, है ना। तो आप क्या करते हो, उसमें मसाले डालते हैं तो इनपुट हो गया आपका। प्रोसेस जो ग्राइंड कर रहा है वो प्रोसेस है। आउटपुट जो मसाले आपने साबुत डाले थे अब वो क्या है, पीस करके आपके उनके फ्लो में बन करके आ चुके हैं, ठीक है। ऐसे ही और भी चीज़ें आपकी हैं, जितनी भी आप मशीन्स यूज़ करते हैं वहाँ पर आपको ये देखने को मिलता है। कंप्यूटर की बात कर लीजिए आप, कंप्यूटर में आप टाइप कर रहे हैं, ठीक है, तो कीबोर्ड क्या है आपका इनपुट डिवाइस होती है, उसमें जो भी आप की टाइप करेंगे वो की आपकी प्रोसेस होकर के आउटपुट के फॉर्म में आपकी स्क्रीन में आ जाएगी। तो इनपुट प्रोसेस आउटपुट अप्रोच किसकी है, सिस्टम अप्रोच है, और आरसीएम द्वारा लेसन प्लानिंग में इसी अप्रोच का यूज़ किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए मुझे लगता है कि इनपुट प्रोसेस आउटपुट के संबंध में ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। फिर भी लेसन प्लानिंग में हम इसका कैसे यूज़ कर रहे हैं इसको देख लेते हैं। इनपुट, लेसन प्लानिंग के अंदर इनपुट क्या है, तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। कौन-कौन से लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आपने अचीव करने हैं आज की क्लास में, या फिर कहें स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, जो भी नाम ले लीजिए इसका आप, ठीक है, उसका आप पहले उसको आइडेंटिफाई करेंगे, उसकी पहचान करेंगे। Then अब ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव आपने जो बनाए हैं, ठीक है, इनको अचीव करने में है ना, बच्चे के कौन से एक्सपीरियंसेस हेल्प कर सकते हैं, वो हो जाएंगे बच्चे के एंट्री बिहेवियर। कि क्लासरूम में आप बच्चों को, अ, अगर क्वाड्रिलेटरल पढ़ा रहे हैं तो क्वाड्रिलेटरल पढ़ाने के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, student will be able to, uh, recognise, ठीक है, the shape of quadrilateral, student will be able to define quadrilateral, student will be able to, uh, uh, state some properties of quadrilateral. ये कुछ ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे। और इसके लिए एंट्री बिहेवियर क्या होगा बच्चे का, कि बच्चे ने क्वाड्रिलेटरल पढ़ने से पहले डेफिनेटली ट्रायंगल तो पढ़ा ही होगा, लाइंस एंड एंगल्स तो पढ़े ही होंगे। तो ये बच्चे के प्रीवियस नॉलेज हो जाती है और उस प्रीवियस नॉलेज को ही हम एंट्री बिहेवियर यहाँ पर कह रहे हैं। तो इनपुट में आप identification of learning objective and identification of entry behaviour करते हैं। देखिए जो आपके सामने लिखा हुआ है ना, इनपुट प्रोसेस आउटपुट के अंदर क्या-क्या होता है, ये आरसीएम अप्रोच के डॉक्यूमेंट का ही पार्ट है, ठीक है, ये अपने मन से नहीं लिखा गया है, तो इनको आप, इनको आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। प्रोसेस, प्रोसेस मतलब भैया इंटरेक्शन हो रहा है आपका बच्चों से, तो कैसे होगा इंटरेक्शन। सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो भी अप्रोच है, चाहे आप हर्बर्ट की अप्रोच यूज़ करें, ठीक है, इसमें ऐसा, ऐसा मेंशन है साफ-साफ कि ज़रूरी नहीं कि आपको हर्बर्ट अप्रोच यूज़ करनी है, हो सकता है कि आप लेसन प्लानिंग की जो अप्रोच, अ, ब्लूम ने दी है उसको भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो साफ-साफ मेंशन है कि लर्निंग एक्सपीरियंसेस ऑफ ब्लूम, यानी कि वही लेसन प्लानिंग बाय ब्लूम है ना, और हर्बर्ट के 5 स्टेप, इनमें से कुछ भी एक यूज़ करके आप प्रोसेस को कंटिन्यू कर सकते हैं। और ये क्या होते हैं डिस्कस मैं कर चुका हूँ पहले, तो इस पर डिस्कशन करने की आवश्यकता नहीं है। तो सारा कुछ टीचिंग वगैरह आपका यहाँ पर हो चुका है। अब आउटपुट में क्या है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग आउटकम। बच्चे ने, ये टी होगा, हाँ, बच्चे ने कितना सीखा, ठीक है, उसका असेसमेंट करने के लिए हम कोई एक्टिविटी करते हैं। वो एक्टिविटी आपका क्वेश्चन आंसर भी हो सकता है, या हो सकता है कि उस एक्टिविटी में आप बच्चों को कुछ टास्क दे दें, ग्रुप डिबेट करा दें, ग्रुप डिस्कशन करा दें, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये, अ, पेज देख सकते हैं आप, इसमें थोड़ा सा और डिटेल में लिखा हुआ है। इनपुट में टीचर एक्सपीरियंस एंड पीपल पर, अ, पीपल एक्सपेंडिचर, ये जो इनपुट प्रोसेस आउटपुट है ये एज पर आरसीईएम नहीं है, ठीक है, इतना आप इसमें काम कर सकते हैं। एज पर आरसीएम स्टेटमेंट्स ये इनपुट प्रोसेस आउटपुट के आपके स्टेप्स हैं, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से हमारा अभी हर्बर्ट 5 स्टेप अप्रोच, मॉरिसन का यूनिट अप्रोच, ब्लूम का, अ, इवैल्यूएशन अप्रोच और आरसीएम का सिस्टम अप्रोच अभी कंप्लीट होता है।
अब हम चलते हैं ग्लोवेरियन अप्रोच की तरफ। हालांकि ये जो अप्रोच है ग्लोवेरियन की, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, बहुत पॉपुलर नहीं है, बट क्योंकि प्रीवियसली आज क्वेश्चंस में ये भी देखा गया है कि कुछ पेपर में, है ना, जैसे मुझे प्रॉपरली याद नहीं है, उत्तराखंड एलटी में भी शायद एक क्वेश्चन था इनका, और बाकी एग्जाम्स में भी क्वेश्चन आया है ग्लोवेरियन अप्रोच से। तो सबसे पहला जो बेसिक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ग्लोवेरियन अप्रोच किससे संबंधित है, तो ये लेसन प्लानिंग से संबंधित है। बेसिक क्वेश्चन ही यही पूछा गया है, इसके अलावा कुछ नहीं पूछा गया इसके बारे में, ठीक है। तो ग्लोवेरियन अप्रोच किसकी है? लेसन प्लानिंग अप्रोच है, इसको आपने याद रखना है। इसके स्टेप्स क्या है? तो questioning, discussion, investigation and expression. तो जो स्टेप्स हैं ना वो अपने आप में इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं कि छोटी क्लासरूम के अंदर हम इनको बहुत ज़्यादा यूज़ कर पाएँ, इतना पॉसिबल नहीं है। फिर भी क्वेश्चनिंग जो फेज़ है, जो फर्स्ट स्टेप इनका क्वेश्चनिंग, उसमें क्या होता है, बच्चों से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऑब्वियसली पहले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बच्चों को डायग्नोसिस करने के लिए, है ना। बोला ना आपसे कि प्रीवियस नॉलेज बच्चे में कितना है, एंट्री बिहेवियर क्या है। आप तो मान के चले हैं कि बच्चे को आता है ट्रायंगल, तो पहले आप दो चार एक क्वेश्चन पूछ करके डायग्नोस कर लेंगे कि हाँ वाकई में बच्चों को आता है या फिर थोड़ा सा बताने की आवश्यकता है, ठीक है। और साथ ही साथ हम बच्चों को फिर आगे मोटिवेट करते हैं, ठीक है, नई नॉलेज को एक्वायर करने के लिए। जैसे बच्चे से आपने कुछ पूछा, डायग्नोस किया, उसको आता है, फिर आपने उसको मोटिवेट किया, चलो भाई ये इतना आपको आता है, चलिए इसके आगे अब और क्या होता है उसको आज हम जान लेते हैं, ठीक है, इस टाइप से, ठीक है। और जब क्लासरूम में आप टीचिंग कर रहे हैं तो उस बीच क्या होता है, वहाँ पर भी आप कई बार क्वेश्चनिंग वगैरह करते हैं। तो फिलहाल फर्स्ट फेज़ की जो क्वेश्चनिंग है वो सिर्फ डायग्नोसिस को डायग्नोसिस करने के लिए ही क्वेश्चनिंग की जाती है, ठीक है। फिर आते हैं हम डिस्कशन। अब बच्चे को जो पता है उसके आगे बढ़ने के लिए हम बच्चों से डिस्कशन स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक। एंड then फिर बच्चों को एक्सप्लोर करने का मौका देते हैं, जैसे कि सारी ही जो लेसन प्लानिंग है प्रॉपरली उनमें आप देख रहे हैं ना, तो यहाँ पर बच्चे क्या करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं, अपना दिमाग लगा करके, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके इन्वेस्टिगेशन करते हैं। और जो भी इन्वेस्टिगेशन उनकी होती है उस इन्वेस्टिगेशन के बेसिस पे बच्चे करते हैं क्या, एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन मतलब अभिव्यक्ति, बच्चों ने क्या क्या इन्वेस्टिगेट किया, ठीक है। तो अब बच्चे बताएंगे वन बाय वन, राइट। तो सबसे पहले तो इस एक्सप्रेशन के पार्ट में एक बेनिफिट ये होता है कि बच्चों का एक्सप्रेसिव स्किल जो होता है वो डेवलप हो रहा होता है, जो कि शायद बहुत ज़रूरी है। एकेडमिक्स में आपने देखा होगा कई बच्चे होते हैं बहुत ही टैलेंटेड होते हैं, बट वो उनका जो एक्सप्रेसिव स्किल होता है वो उतना अच्छा नहीं होता है। वो जानते तो हैं बट उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते, ठीक है, अच्छे से। तो ये एक्सप्रेशन के माध्यम से ऐसा किया जाता है। तो क्रिएटिव राइटिंग हो गया आपका, है ना, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आइडियाज़ हैं, ठीक है, वो सब के सब एक्सप्रेस करने के लिए ये स्टेप यूज़ किया जाता है।
तो इस तरीके से अगर हम देखें ओवरऑल तो ग्लोवेरियन अप्रोच जो है वो कहीं ना कहीं अ, पूरी तरह से बच्चों पर बेस्ड है, यानी कि बच्चों को ही इन्वॉल्व इसमें किया गया है। टीचर का रोल बहुत कम है, ठीक है। टीचर का रोल यहाँ पर सिर्फ एक फैसिलिटेटर की तरह है एक्चुअली, जैसा कि एन सी एफ 2005 कहता भी है हमसे, ठीक है, कि हमें एज अ फैसिलिटेटर रहना है क्लासरूम के अंदर, बच्चों को उनकी लर्निंग करने के लिए खुद से मोटिवेट करना है ताकि बच्चे अपनी लर्निंग खुद करें, ठीक। तो ये कंप्लीट हुआ हमारा टॉपिक, ठीक, जिसमें कि आज हमने लेसन प्लानिंग की जो फाइव अप्रोचेज थी वो पूरी कंप्लीट डिस्कस की हैं। फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि जितने भी अप्रोचेज आपने पढ़ी हैं उनके सारे स्टेप्स आप देख लीजिएगा, और ये क्योंकि अपलोडेड है चैनल में तो ऐसा नहीं कि आप आज ही पढ़ें। जब भी आपका कोई एग्ज़ाम आता है, अगर बीएड के स्टूडेंट्स हैं, है ना, तो आप फर्दर कभी जब आपका एग्ज़ाम आता है तो आप उस समय उसको देख सकते हैं, तो ये आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है, ठीक है। और दूसरी बात कि जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, अगर कोई भी वीडियो आपको लगता है, अभी तो हम KVS का जो एग्ज़ाम हो रहा है उस पर बेस्ड, उसके सिलेबस बेस्ड वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन आफ्टर फिफ्टीन फरवरी जो भी आपको लगता है कि ये टॉपिक थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है या समझ में नहीं आ रहा है, इस पर एक क्लास हो जाती, तो आप अपने सजेशंस लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, तो जो भी आप टॉपिक कहेंगे उस पर आपके लिए एक वीडियो बना दी जाएगी, ठीक है। Then thank you all of you for today, have a good day.